Hi everyone, it's me Hamza and you are watching HT Reacts. Welcome back to the channel. कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं, उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, खैर खैरियत से होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे। और जनाब आपको पता ही है कि हमारी जितने भी डिप्लोमेटिक एफर्ट्स हैं, हमारी यानी हमारे गवर्नमेंट की, कश्मीर का मुद्दा जब भी उठाते हैं, आता कि मैं उस चीज़ के बड़ा अगेंस्ट हूँ कि जस्ट let it go, अपने मुल्क की तरक्की पे ध्यान दिया जाए, किन मामलात में पड़े हुए हैं हम। लेकिन पॉलिसी मेकर्स का अपना माइंड है जी। तो अब एक चीज़ सामने आ रही है कि डिप्लोमेट्स का ये कहना है कि जब भी हम कश्मीर की आवाज़ उठाते हैं कहीं पे भी या किसी भी मुल्क में या किसी भी मुल्क के प्रेसिडेंट या एम्बेसडर के सामने, तो वो हमें चुप करा देते हैं। तो इस चीज़ को एक चैनल है जनाब, उसने इस टाइटल के साथ पेश किया है कि अब कश्मीर का नाम लेते ही चारों तरफ से जूते बरसते हैं। तो देखते हैं वीडियो को, फिर मज़ीद बातें करेंगे। स्टार्ट करते हैं थ्री टू वन एंड गो।
नमस्ते दोस्तों, जय हिंद। हिंदुस्तान स्पेशल में आपका स्वागत है। दोस्तों, पाकिस्तान हमेशा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कश्मीर का मुद्दा उठाता रहता है।
हम्म
पाकिस्तान ने हाल ही में संयुक्त राष्ट्र में भी कश्मीर का राग अलापा, लेकिन अब उसकी कोई नहीं सुनता। संयुक्त राष्ट्र में कश्मीर के प्रोपेगेंडा पर पाकिस्तान असफल रहा है। पाकिस्तान के विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो जरदारी ने खुद इस बात को स्वीकार किया है। बिलावल भुट्टो ने स्वीकार किया है कि पाकिस्तान के सामने कश्मीर मामले को संयुक्त राष्ट्र के एजेंडे के केंद्र में लाने का मुश्किल काम है। उन्होंने कहा, पाकिस्तान संयुक्त राष्ट्र के हर मंच पर कश्मीर के मुद्दे को उठाता आया है।
सही।
उन्होंने अपनी नाकामी स्वीकार करते हुए कहा, इस्लामाबाद कश्मीर को संयुक्त राष्ट्र के एजेंडे के केंद्र में लाने में असमर्थ रहा है और भारत की कूटनीति उसके प्रयासों को विफल करने में सक्षम है। पाकिस्तान मीडिया ये चर्चा कर रहा है कि जब भी हम किसी के सामने कश्मीर का मुद्दा उठाते हैं तो हमें आगे से जूते ही पड़ते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो की तरफ चलते हैं। Thank you so much.
चलिए चलिए चलिए।
हमारे वज़ीर ख़ारजा आजकल न्यूयॉर्क में हैं, कुछ दिनों से मुझे नहीं मालूम कि वापस आ गए हैं कि नहीं, लेकिन उनकी हमने तकारीर भी सुनी और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी उन्होंने वहाँ पे की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब उन्होंने कश्मीर का ज़िक्र किया तो उन्होंने कहा कि जी हम जब भी हम कश्मीर का ज़िक्र करते हैं तो हमारे जो फ्रेंड्स हैं वो हमसे नाराज़ हो जाते हैं।
अब्दुल बासित साहब इंडिया में तैनात हुआ करते थे।
असल जो आज हमें डिस्कस करना चाहता हूँ वो ये है कि ज़रदारी साहब गए क्यों अमेरिका, लेकिन न जाने क्यों हमारे वज़ीर ख़ारजा को अमेरिका से इतनी मोहब्बत है कि वो चौथी बार जब से वो बने फॉरेन मिनिस्टर, चौथी बार अमेरिका पहुंच गए। और मुझे तो कोई ख़ास इसमें नज़र नहीं आया कि क्या इस इसका मकसद था, क्या इन इन दौरों से मिला।
हाँ, मतलब विज़िट विज़िट का क्या वो था।
अगर ये चौथा दौरा हुआ और हमारी सफारतकारी इतनी ही ज़बरदस्त रही पिछले एक साल में, तो फिर ये भी हमें नज़र आना चाहिए था कि जो आईएमएफ का एग्रीमेंट, स्टाफ लेवल एग्रीमेंट भी नहीं हो पा रहा, एक 1.1 या 2 बिलियन के लिए हम बिल्कुल भिखारी से बन गए हैं।
हाँ, मतलब वो जलील कर रहे हैं, सीधी सी बात है।
तो अमेरिका के साथ हमारी क्या इंगेजमेंट है?
टेररिज्म और अफ़गानिस्तान के अलावा मुझे तो कुछ चीज़ नज़र नहीं आती कि अमेरिका कुछ हमारी कोई वाकई टेंजिबली कुछ हेल्प भी कर रहा है।
हाँ वो मतलब ख़त्म हो गया ना।
और फिर दूसरी जानिब देखिए ना, एक वो बड़ी जनीवा में बड़ी कॉन्फ्रेंस हुई थी, आप सबको याद होगा, डोनर्स कॉन्फ्रेंस, जो पाकिस्तान में सैलाब आया जिसमें तैंतीस तीन करोड़ से ज़्यादा लोग बेघर हो गए, हज़ारों अमवात हो गई। तो हमें कहा गया कि जी नौ दस बिलियन डॉलर के प्लेजेस हुए हैं और बे ज़बरदस्त हमारी कामयाबी हुई है। अब सवाल ये पूछना चाहिए कि उन प्लेजेस में से कितना पाकिस्तान को मिल गया? मुझे तो नहीं लगता, कोई अभी रिपोर्ट हमने नहीं देखी कि इतने प्लेजेस रियलाइज़ हो गए हैं।
कितना मिल गया? नहीं मिला। इसी वजह से तो जो है ना
तो ये पाकिस्तान की बड़ी बदकिस्मती है। दूसरी तरफ मैं भारत के हवाले से, बल्कि कल एक दो वीडियोस भी देख रहा था, तो एक साहब फरमा रहे थे कि जी पाकिस्तान का जो इस वक्त इकनॉमिक इश्यूज़ हैं तो भारत तो कतन कोई हेल्प पाकिस्तान की नहीं करनी चाहिए।
आ,
पाकिस्तान श्रीलंका या बांग्लादेश तो है नहीं, ये हमारा बिल्कुल एक जानी दुश्मन है, तो इसको तबाह होने दें। एज if के पाकिस्तान ने कोई कहा है भारत से कि आप हमारी हेल्प करें।
तब ढके छुपे लफ्ज़ों में तो कहा ही है।
इंटरेस्टिंग, मतलब एक लिहाज से बड़ा कॉन्डिसेंडिंग एटीट्यूड इस वक्त भारत का हुआ हुआ है।
आप अगर वज़ीर आज़म की स्पीच सुने
तो हम दुनिया का भारत पे कोई प्रेशर बिल्ड कर नहीं सके जहाँ तक कश्मीर का ताल्लुक़ है।
वाजिद साहब एक्नॉलेज करें प्राइम मिनिस्टर ने कहा है।
अफ़गानिस्तान के भी हवाले से आहिस्ता आहिस्ता हम अननेसेसरीली अननेसेसरी स्टेटमेंट्स हम दे
देखिए एक बात तो माननी पड़ेगी अमेरिका बगैर मतलब के पाकिस्तान को कभी मुंह नहीं लगाता। बीस तीस साल वार ऑफ टेरर चल रहा था अफ़गानिस्तान में तो पाकिस्तान की ज़रूरत थी एज आ सप्लाई रूट के लिए, लेकिन अब वो ज़रूरत ख़त्म हो गई है, तो इसलिए उन्हें हमारी ज़रूरत नहीं है, वो हमें क्यों पैसे देंगे? ठीक है, हम हम किराए के फ़ौजी थे और हमें इस्तेमाल किया गया। अब देखें, हमें उस वक्त ये सोचना चाहिए था कि एक अब ऐसे कन्फ्लिक्ट में एक ऐसे पार्टी का साथ दे रहे हैं, हमें पहले अफ़गान अवाम से तो पूछना चाहिए था वो अमेरिका के असिस्टेंट चाहते थे कि नहीं तालिबान के अगेंस्ट या तालिबान के हक़ में पूछना चाहिए था, लेकिन हमने डायरेक्टली खुद ही कह दिया और आज हम भुगत रहे हैं जी। आज अफ़गान भी हम पे अटैक करता है, अफ़गानी चाहे वो तालिबान हो या फिर सिविलियन हो, हत्ता कि दोनों की सोच में बड़ा फ़र्क है, लेकिन वो अटैक करते हैं और उसका अफेक्ट हमें नज़र आ रहा है के पी के में, क्योंकि वहाँ के लोग बहुत ज़्यादा आना जाना करते हैं अफ़गानिस्तान में और वहाँ पे आप कह लें कि रास्ते भी ऐसे हैं कि गुज़रा जा सकता है, लोग आते जाते रहते हैं और सोच में तब्दीली आती है। फिर इमरान ख़ान वाला फैक्टर, क्योंकि इमरान ख़ान एक प्रो तालिबानी लीडर हैं, उनके स्टेटमेंट्स हमेशा तालिबान के हक़ में होते हैं, लेकिन बाकी जो pakistani लीडरशिप है वो तालिबान के अगेंस्ट है, तो उसका अफेक्ट हमें के पी के में नज़र आता है, बलूचिस्तान में नज़र आता है। और अब कश्मीर का फैक्टर देखिए, कश्मीर पे तो मेरे जैसी जो यूथ है ना वो तो कब से कह रही है, जो ये चाहते हैं कि पाकिस्तान प्रॉस्पर करे, पाकिस्तान में जॉब्स हों, पाकिस्तान में लोगों को हर चीज़ आसानी से मिले, सस्ती मिले, अमन व सुकून हो, वो ये चाहते हैं कि जनाब एक काइंड ऑफ यूनियन बनाई जाए और जो है ना जिसमें India, Pakistan, Sri Lanka, Bangladesh, sort of Tibet, ठीक है, और नेपाल, भूटान, साथ में जो है ना मालदीव्स, ये सारे एरिया जो कि किसी टाइम पे किसी वक्त में एक अखंड होता था, एक भारत होता था, अखंड भारत होता था, वो होता है ना तो मतलब we can be a very big power, हम बहुत सारे लोगों को टक्कर दे सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि ट्रस्ट डेफिसिट है और ये समझा जाता है कि जब लोग ये बात करते हैं अखंड भारत की तो वो इसलिए करते हैं क्योंकि इस वक्त वो खुद ख़तरे में है। किसी हद तक ठीक भी है उनकी बात क्योंकि पाकिस्तान ने गलतियाँ इतनी की हैं, लेकिन अब पाकिस्तान का ये कहना कि कश्मीर के मामले पे हमें जूते पड़ते हैं, वो सही पड़ते हैं जी, क्योंकि हम पिछले पचहत्तर साल से एक रोना डाल के बैठे हुए हैं और I think we should move on, ठीक है। वहाँ पे देखें ओरिजिनल जो जनरेशन थी वो तो मुक गई हैं, इस वक्त वहाँ भी एक फ़्रेश जनरेशन है, यहाँ भी फ्रेश जनरेशन हैं और वो सब पैदा वहाँ हुए हैं, उनकी डॉक्यूमेंटेशन इंडियन है, पढ़े वहाँ के इदारों में हैं, वहाँ पे एक अच्छी लाइफ एंजॉय कर रहे हैं, तो उन्हें क्यों पाकिस्तान जैसे कंट्री में इंटरेस्ट होगा या क्यों पाकिस्तान वो आना चाहेंगे? हमारे सियासतदान ये नहीं सोच रहे। और मतलब वाई वो क्यों आपकी मदद करें? और उनके ऐसे बयानात भी हैं कि वो नहीं चाहते पाकिस्तान में ज्वाइन होना, तो हम ज़बरदस्ती क्यों कर रहे हैं? और हम एक डिनाइल में जी रहे हैं, ठीक है। हम बात तो करते हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें करारदादें, लेकिन हम पढ़ के नहीं सुनाते कि करारदाद में लिखा है कि पाकिस्तान पहले अपने ट्रूप्स निकाले, इंडिया जो है वो ट्रूप्स कम करेगा, निकालेगा नहीं, कम करेगा, और फिर प्लेबिसाइट होगा। तो हम क्या निकालते हैं ट्रूप्स अपने? निकालते हैं हम, और मेरा नहीं ख्याल कभी निकालेंगे, क्योंकि हमें डर है कि अगर हमने ट्रूप्स निकाल दिए तो कब्ज़ा हो जाएगा। कब्ज़ा क्या, वो आके वापस अपना हिस्सा ले लेंगे। तो इस वजह से ये एक हमने आवाम को सिर्फ आधी कहानी सुनाई हुई है कि कश्मीर कश्मीर कश्मीर, लेकिन हम ये नहीं बताते कि कहानी एक्चुअली क्या है। So I think we should move on और अपने मुल्क पे ध्यान देना चाहिए, हमें मेहनत करनी चाहिए। क्या एक एक डेढ़ डेढ़ अरब के लिए तलवे चाटते फिर रहे हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। सी यू गाइस।